नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल explain 4u में। जैसा कि आप सभी लोग डिमांड कर रहे थे कि सर जी class 10th science के वीडियोस कब आएंगे, तो लीजिए आप सभी के लिए science के टीचर आपको science पढ़ाने आ गए हैं। class 10th के most of the important questions यहां पर आपको वो कवर करा देंगे। आज का जो क्वेश्चन है बहुत ही इंटरेस्टिंग है और ये 2 नंबर में एग्जाम में आता ही आता है science के पेपर में, विज्ञान में। तो यहां पर क्वेश्चन है सोडियम धातु को केरोसिन के तेल में डुबोकर क्यों रखते हैं। अब ये टॉपिक तो आपको science के टीचर ही पूरा अच्छे से एक्सप्लेन कर पाएंगे। वैसे आप सभी ने उनका कल मोस्ट welcome किया, उसके लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। और अगर आपको इन टीचर का पढ़ाना बहुत अच्छा लगता है तो कॉमेंट में जरूर से हमें लिख के बताइएगा कि आज का सेशन आपको कैसा लग रहा है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मिलिए अपने science के टीचर से।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका चैनल explain 4u में। और आपके लिए science के बहुत सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन आने वाले हैं। और जैसा कि कल के वीडियो में आपने मेरा स्वागत किया था, उसके लिए थैंक यू वेरी मच। आपने जो रिप्लाई दिए थे बहुत पसंद आए और इसीलिए मैं आपके लिए science की सीरीज लेकर आ गया हूं। और आपको यहाँ पर हर वो महत्वपूर्ण क्वेश्चन मिलने वाला है जिसकी मेन एग्जाम में आने की बहुत ज्यादा संभावना है। और आज का हमारा जो क्वेश्चन है उस क्वेश्चन का नाम है कि सोडियम धातु को केरोसिन में डुबाकर क्यों रखा जाता है। जी हाँ, ये क्वेश्चन आपको बोर्ड में साफ-साफ दिख रहा है, सोडियम धातु को केरोसिन में डुबाकर क्यों रखा जाता है। तो इस क्वेश्चन को याद करने के लिए और तुरंत समझने के लिए सबसे पहले तो हम इस वर्ड पर कॉन्सेंट्रेट करते हैं कि सोडियम धातु, सोडियम धातु क्या है। अगर आपने इसको समझ लिया तो आपको ये पूरा का पूरा आंसर देखते से याद होने वाला है। तो हम शुरू करते हैं। सोडियम धातु एक ऐसी धातु है जिसको अत्यंत क्रियाशील धातु के नाम से जाना जाता है। इसको अगर आपको डिनोट करना है तो इसका एक साइन भी होता है, इसका चिन्ह होता है, इसको एन ए से दर्शाते हैं। और सबसे पहले हम इस लाइन को फोकस करते हैं। देखिए, सोडियम धातु अत्यंत क्रियाशील धातु है। अत्यंत क्रियाशील का मतलब वेरी रिएक्टिव, ये लगभग हर चीज से रिएक्शन कर लेती है, क्रिया कर लेती है। यह धातु पानी से भी क्रिया करती है, यह धातु हवा से भी क्रिया कर लेती है, यानी कि हवा पानी जो हमारे लिए जरूरी है, लेकिन सोडियम धातु भैया इसी से ही क्रिया कर लेती है। देखिए, यह धातु हवा तथा नमी यानी कि पानी से अतिशीघ्र क्रिया करके आग पकड़ लेती है। यानी कि सोडियम धातु को अगर आपने हवा में रखा तो भी जल जाएगी, पानी में फेंका तो भी यह आग पकड़ लेती है। अच्छा, तो ये तो समझ में आ गया कि सोडियम धातु हवा और पानी से रिएक्शन करके आग पकड़ लेती है, यानी कि उससे क्रिया कर लेती है। तो इसको बचा कर रखेंगे तो कैसे रखेंगे? एक तरीका है, ये आंसर में मैंने लिख रखा है, आप देख सकते हैं। अतः इसे बचा कर रखने के लिए केरोसिन तेल में डुबाकर रखा जाता है। केरोसिन तेल, केरोसिन तेल वही है जिसे सामान्य बोलचाल में घासलेट के नाम से जाना जाता है। और एक और नाम है इसका, केरोसिन तेल को मिट्टी का तेल भी कहा जाता है। और प्रयोग करके पता लगाया जा चुका है कि सोडियम धातु केरोसिन से क्रिया नहीं करती है। अगर आपने केरोसिन के तेल में सोडियम को डुबा कर रखा है, इसका मतलब ना ही उसका संपर्क हवा से रहेगा और ना ही पानी से रहेगा और ना ही ये किसी चीज से क्रिया करेगी, और इसको हम स्टोर करके यानी कि बचाकर रख सकते हैं।
मुझे पता है दोस्तों कि आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया है, लेकिन 30 सेकंड का एक राउंड लेते हैं जिसमें आपको आंसर मैं पूरे तरीके से जो है रिपीट कराने वाला हूं और आपको यहीं के यहीं ये आंसर याद हो जाने वाला है। कॉन्सेप्ट तो आपने समझ लिया है, लेकिन मैं यह जानना चाहता हूं कि आपको इस वीडियो में मजा आ रहा है कि नहीं। तो आप जल्द से जल्द कॉमेंट में आपकी अलग अलग रिएक्शन देके बताएं, अलग अलग रिप्लाई देके बताइए कि आपको कितना मजा आ रहा है और आपको कितना सीखने को मिल रहा है। तो हम फटाफट इसका रैपिड राउंड शुरू करते हैं। देखिए, सोडियम धातु अत्यंत क्रियाशील धातु है, मतलब यह सभी से क्रिया कर लेती है। यह धातु हवा और नमी से अतिशीघ्र यानी कि बहुत जल्दी क्रिया करके आग पकड़ लेती है। तो इसको बचाने के लिए क्या करेंगे? अतः इसे बचा कर रखने के लिए केरोसिन के तेल में डुबाकर रखा जाता है। तो आई थिंक आपको यह आंसर याद भी हो चुका है और लगे हाथ आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो स्क्रीनशॉट तो आपने ले लिया है और आप ये कमेंट करके बताइए कि आज का टॉपिक आपको कैसा लगा, और आप कमेंट में ये भी बता सकते हैं कि नेक्स्ट आईएमपी वीडियो में आप कौन सा टॉपिक सीखना चाहते हैं। तब तक आपसे विदा लेता हूं। Thank you very much.